हेलो, नमस्कार। कोविड-19 के इस मुश्किल घड़ी में बच्चों, हम सभी लोग अपने घरों में रहकर कार्य करने के लिए थोड़ा मजबूर हैं, लेकिन मुंबई महानगर पालिका ने आपको घर बैठे ही पढ़ाने या यूँ कहें अध्ययन करने का एक मौका दिया है, जो कि हमारे महानगर पालिका के चैनल द्वारा आपको वीडियो के रूप में लेसन प्रसारित किया जाएगा। और उस लेसन के जो विषय हैं वो आपके स्क्रीन पर दिखाई देंगे और उसके टॉपिक भी आपको स्क्रीन पर ही दिखाई देंगे। तो चलिए शुरू करेंगे हम आज का अपना लेसन। तो बच्चों, आप देख रहे हैं कक्षा आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रही है छठी छठी कक्षा में हमारा आज का जो विषय है ये, यह है गणित। गणित विषय के अंतर्गत हमारा आज का जो यह पाठ है वह है आपके पाठ्य पुस्तक से लेसन नंबर 17, ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शन, अर्थात पाठ सत्रहवां, ज्यामितीय रचनाएँ या भूमितीय रचनाएँ। और मैं हूँ आपका वर्चुअल मार्गदर्शक अजय कुमार मौर्य, MCGM virtual classroom DADAR से। तो बच्चों, ज्यामिति या भूमितीय रचनाएँ मतलब भूमितीय आकृतियों की रचना करना, जिसमें हम कुछ बेसिक आकृतियों की रचना करेंगे और उसके पहले रचना करने के लिए, बनाने के लिए हमें किन किन साधन की ज़रूरत पड़ेगी, साहित्य की ज़रूरत पड़ेगी, वह आप सामने निकाल कर रखिए अपना नोटबुक और वह साधन का प्रयोग करते हुए, इस वीडियो को देखते हुए, समझते हुए साथ साथ रचना करने का प्रयास कीजिए। तो सबसे पहले आपके कंपास में जो साधन है उसको हम देख लेते हैं। तो हमें किन साधनों का प्रयोग करना है आज वह हम जानेंगे। तो आपके कंपास में ये दो साहित्य त्रिभुजाकार जो आपको दिखाई देते हैं, इन्हें कहते हैं गोनिया। एक छोटा होता है, एक थोड़ा सा लंबा होता है।
दोनों ही समकोण त्रिभुज होते हैं। आकार में उनका कोण एक समकोण होता है। एक जो है समद्विबाहु होता है, मतलब उसका दोनों कोण समकोण के अलावा 45 45 होता है, और दूसरा जो है बड़ा वाला वह 30 60 90 अंश उसके कोणों के माप होते हैं। सामान्य तौर पर इस तरह के गुनिया आपके कंपास में दिखाई देते हैं। तो इस गुनिये की सहायता से हमें आज कोई विशेष रचना नहीं करनी है, लेकिन हमारा साहित्य है। उसके अलावा यह है लंगड़ा प्रकार, गोला प्रकार या केवल प्रकार, जिसमें एक लोहे की, लोहे का औजार मशीन है, उसमें पेंसिल फंसा हुआ है। यह है मापन पट्टी स्केल, यह है चांदा या कोण मापक डी, पेंसिल। तो ये प्रमुख साहित्य हैं किसी भी रचना की दृष्टि से। पेंसिल हमेशा ही चाहिए ही चाहिए, ये बात ध्यान रखिए, क्योंकि पेंसिल के बिना तो रचना हम बना ही नहीं पाएंगे। सबसे पहले हमने पिछली कक्षाओं में जो सीखा है रेखाखंड की रचना करना। कोई भी रेखाखंड अगर खींचना है विशेष माप का तो कैसे खींचते हैं। उदाहरण के तौर पर एक रेखाखंड ए बी है जो 8 सेंटीमीटर लंबी खींचनी है, तो आप कैसे खींचते हो अपने नोटबुक पर। तो सबसे पहले क्या करते हैं, नोटबुक पर हम एक पट्टी को रखते हैं और ज़ीरो पर क्या करते हैं, अपना पेंसिल का नोक रखते हैं और 8 सेंटीमीटर कहाँ है वहाँ तक हमें वह ये दिखाई दे रहा है, वहाँ तक हमें उतनी लंबी रेखाखंड खींचनी होती है। तो हम शुरुआत करेंगे ज़ीरो से और ले जाएंगे कहाँ तक, 8 तक, अगर 8 सेंटीमीटर है तो। इस तरह से यह रेखाखंड ए बी बन गया। नाम दे देंगे ए सॉरी और बी, लंबाई 8 सेंटीमीटर है इसकी। तो इस तरह रेखाखंड ए बी 8 सेंटीमीटर लंबा हमने खींच दिया पट्टी और पेंसिल की सहायता से। आज हमें क्या सीखना है, प्रकार का उपयोग, लंगड़ा प्रकार, गोला प्रकार का उपयोग करके, मापन पट्टी का उपयोग करके, और पेंसिल तो रहेगा ही रहेगा, इनकी सहायता से हमें रेखाखंड, रेखा पर लंब खींचना है।
जो कि तीन प्रकार से होगा। पहला है एक रेखा और उस पर कोई बिंदु लेंगे, उस बिंदु से उस रेखा पर लंब खींचना है, यानी रेखा पर कोई एक बिंदु और बिंदु पर हमें एक लंब रेखा खींचनी है। दूसरा है रेखा के बाहर कोई बिंदु है और उस बिंदु से दिए गए रेखा पर लंब खींचना। तो पहला है रेखा पर बिंदु है, दूसरा है रेखा के बाहर बिंदु है। तीसरा है रेखा खंड दिया गया है, उसको दो समान भागों में बांटने के लिए उस रेखाखंड का लंब समद्विभाजक खींचना है, यानी लंब भी होगा और उस रेखाखंड को दो समान भागों में बांटेगा। तो तीन रचना हमें सीखनी है वन बाय वन, और आप अपने साधन साहित्य के साथ रेडी रहिए और एक एक रचना को सीखते जाइए वन बाय वन। रेखा पर स्थित बिंदु से उसी रेखा पर लंब खींचना, ये पहला, पहली रचना है। मतलब क्या इसका कि कोई एक रेखा है, उस रेखा पर कोई बिंदु है, ये जैसे बिंदु दिखाई दे रहा है, इसी बिंदु पर हमें लंब खींचना है। तो वो कुछ ये जो बिंदु है, इसी बिंदु से वह लंब रेखा यानी उस पर खड़ी रेखा जानी चाहिए। तो हम कैसे इसे बनाएंगे? हमें लंब खींचना है, समकोण होना चाहिए, चांदे का उपयोग नहीं करना है, गोनिये का उपयोग नहीं करना है, केवल प्रकार और मापन पट्टी और पेंसिल का ही उपयोग करना है। तो ये जो रचना है, ये रचना हमें प्रकार तथा पट्टी की सहायता से ही बनानी है। तो कैसे बनाएंगे वही हमें आज सीखना है। तो आप अपना प्रकार, अपनी पट्टी और अपनी पेंसिल एकदम रेडी रखिए। प्रकार में पट्टी अलग, आ, प्रकार में पेंसिल फिक्स होगी अलग से, और मापन पट्टी से जो हम लाइन खींचते हैं, आप चाहे दूसरी पेंसिल का उपयोग कीजिए, चाहे उसी पेंसिल का उपयोग करिए, कोई बात नहीं। तो सबसे पहले रेखा पर स्थित बिंदु से रेखा पर लंब, तो इसका मतलब हुआ पहले एक रेखा हमें बनानी है, कोई भी एक रेखा हमने बनाया। मान लीजिए हम मापन पट्टी की सहायता से एक रेखा बनाते हैं। रेखा है इसलिए दोनों तरफ तीर का निशान लगेगा। हमने ये रेखा बना दी। अब इसका नाम देने के लिए इस पर दो बिंदु कोई भी ले लेते हैं, बिंदु ए, बिंदु बी। तो यह है रेखा ए बी। अब इस पर मध्य में कहीं भी एक बिंदु Q हमने ले लिया, इसी Q पर हमें लंब खींचना है। ध्यान दीजिए, लंब हमें Q पर खींचना है, Q बिंदु पर। तो सबसे पहला काम है प्रकार को जिस बिंदु पर लंब खींचना है उसके नोक को उस बिंदु पर रखना, ये पहला स्टेप। तो हमने यह रख दिया। अब कोई भी एक चाप जैसा कि यहाँ दिख रहा है फैला हुआ, उस पेंसिल के निशान से क्यू के लेफ्ट और क्यू के राइट दो छोटे छोटे चाप या निशान लगा देंगे। यह एक निशान लगा दिया हमने रेखा ए बी पर। ठीक उसी प्रकार वही चाप राइट साइड में लगाएँगे उतने ही दूरी का, बिना कुछ परिवर्तन किए। तो हमें रेखा ए बी पर दो चाप दिखाई दे रहे हैं, उनका नाम लिख देते हैं एम और एन। ये चाप रेखा ए बी को एक एक बिंदु पर काट रहे हैं। तो पहला हमने क्या किया, गोला प्रकार को उस बिंदु पर रख दिया जिस पर लंब खींचना है, ये पहला स्टेप। उसके बाद उसी बिंदु से उस रेखा पर दो चाप लगा दिया। अब दो चाप जहाँ पर है, ये तीसरा स्टेप है, दो चाप जहाँ पर है वहाँ पर हमें गोला प्रकार को रखना है, मतलब गोला प्रकार उठाना है और उसके नोक को चाप के ऊपर रख दिया। अब हमारा पेंसिल जो है वो क्यू पर आ गया, क्योंकि चाप तो उतना ही बड़ा है। तो हमें चाप को थोड़ा सा बड़ा करना है, क्यू से थोड़ा दूर चले जाए वो, थोड़ा बड़ा कर दिया हमने। अब चाप को घुमाना है रेखा के ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ, दो चाप लगेंगे एम से एन से। चलिए देखते हैं कैसे। पेंसिल को रखा, चाप गोला प्रकार को टेढ़ा किया, थोड़ा ऊपर सरकाया और वहाँ पर निशान लगाया हमने चाप का। इस तरह से चाप लगा दिया हमने। बहुत अच्छा, हमने एम पे रखा और चाप लगा दिया। उसी प्रकार एन पे रखना है और चाप वही, उसको छोटा बड़ा नहीं करना है। और फिर ऐसा चाप लगाना है कि पहले वाले चाप को काट दे, वो किसी एक बिंदु पर वह काटेगा, निश्चित है। काट दिया उसने। बिंदु का नाम लिख लेते हैं, कोई भी नाम लिख लेते हैं हम, टी नाम लिख दिया। अब टी और क्यू जो पहले से ही है उसको हम मापन पट्टी की सहायता से क्या करेंगे, मिलाएँगे। मापन पट्टी को इस तरह रखेंगे और पेंसिल से जोड़ देंगे, एक रेखा खींच देंगे जो टी और क्यू से होकर जाए। तो इस तरह से हमने क्यू तक ही खींचा। तो इस तरह से हम देख रहे हैं क्यू पर यह जो रेखा खंड या किरण दिखाई दे रही है यह लंब है।
कोण मापक से मापेंगे तो यह नब्बे अंश का ही मिलेगा। तो हमने क्या बनाया अभी? ये टी क्यू जो है दिए गए रेखा ए बी पर लंब है। तो हमने क्यू बिंदु जो कि रेखा पर ही है, रेखा पर स्थित बिंदु से उसी रेखा पर लंब खींचा। है ना आसान बात? तो ये पहली रचना हमारी थी, रेखा पर स्थित बिंदु से रेखा पर लंब। अगला है रेखा के बाहर स्थित बिंदु से उस रेखा पर लंब कैसे खींचेंगे। रेखा के बाहर क्या अर्थ होता है इसका? इसका अर्थ होता है कि कोई एक रेखा है, उसके बाहर कोई बिंदु है दूर, उस बिंदु से इस रेखा पर एक लंब खींचना। तो लंब जो है उस बिंदु से ही जाएगा और रेखा पर समकोण बनाएगा। और हमें उपयोग किसका करना है? हमें चांदे का उपयोग नहीं करना है, गोनिये का उपयोग नहीं करना है, हमें परकार तथा मापन पट्टी का ही उपयोग करना है और यह रचना करनी है। तो परकार तथा पट्टी की सहायता से किसी रेखा पर लंब खींचना और रेखा के बाहर वह बिंदु होगा जिससे हमें लंब खींचना है। तो पहला काम तो हमें रेखा बनाना ही है। तो हम कोई भी एक रेखा खींचेंगे पट्टी और पेंसिल की सहायता से। दोनों तरफ तीर का निशान लगा दिया, रेखा का नाम भी लिख देंगे दो बिंदु की सहायता से, रेखा ए बी। अब रेखा के बाहर एक बिंदु क्यू है। याद कीजिए हमने पहले क्या किया था, यह क्यू कहाँ था? रेखा पर था, ये रेखा के बाहर है, लेकिन काम वही करना है। अब गोला प्रकार को हम इसी क्यू पर पहले रखेंगे। तो गोला प्रकार को कहाँ रखेंगे? इस बिंदु क्यू पर। उसके बाद हमने क्या किया था याद कीजिए, पहले क्यू पर रखकर रेखा के लेफ्ट और राइट में, यानी रेखा पर दो चाप लगाया था। यहाँ भी वही काम करना है, रेखा पर दो चाप लगाना है क्यू पर रखकर। अब रेखा नीचे है तो प्रकार को इस तरह रखें कि वह रेखा को दो जगह पर काट दे, इस तरह से। अब घुमा देंगे तो चाप जो है वो ए बी को दो जगह पर काटेगा, एक ऐसा चाप और ये दूसरा चाप। चाहे लगातार एक ही चाप बनाइए, चाहे छोटे-छोटे दो टुकड़े लगाइए। इस तरह चाप जो है रेखा ए बी को दो बिंदु पर काटता है, मान लीजिए एम और एन। पहले भी ऐसी दो चाप लगाया था, अभी भी दो चाप लगाया। पहले हमने क्या किया, चाप लगाने के बाद गोला पगार को एम और एन पे रखा था, यहाँ भी वही करना है। अब चाप को उठाएँगे और एक बार एन पर रखेंगे, लेकिन अब चाप ऊपर तो बिंदु पहले से ही है, हमें नीचे की ओर एम और एन रख पे रख कर चाप लगाना है। तो इस तरह से यह एक चाप लगा दिया नीचे एम एन बिंदु से, उसी प्रकार एन पर रखेंगे, एम पर रखेंगे अभी, और वैसे ही एक चाप लगाएँगे। दोनों चाप एक दूसरे को काट देते हैं। बहुत अच्छा। तो नीचे एक दो चाप का प्रतिच्छेदन बिंदु है, ऊपर एक क्यू बिंदु है। अब क्या करेंगे, इन दोनों बिंदुओं को मिलाएँगे। प्रतिच्छेदन जो हुआ है चाप का उसको नाम दे देते हैं आर। अब हम क्यू और आर को पट्टी से मिला देंगे। इस तरह से यह रेखा क्यू आर जो बना वह ए बी पर लंब है, समकोण पर काटती है और बिंदु क्यू रेखा ए बी के बाहर था। तो हमने रेखा के बाहर स्थित जो बिंदु क्यू था वहाँ से रेखा ए बी पर लंब खींचा। तो क्यू आर जो है वो लंब है किस पर, ए बी पर। तो दो रचना हो गई, रेखा पर स्थित बिंदु से लंब, रेखा के बाहर स्थित बिंदु से लंब। तो दो रचना आपने सीख लिया। नोटबुक में बिल्कुल इसी तरह प्रैक्टिस कीजिए। अब चलते हैं तीसरी रचना। रेखा खंड है, यहाँ रेखा नहीं है, रेखा खंड है, उसको दो समान भागों में बांटना है, उस पर लंब समद्विभाजक खींचना है। तो रेखाखंड का लंब समद्विभाजक खींचना मतलब क्या करना, ये रेखाखंड है, हमें इसका लंब समद्विभाजक खींचना मतलब ऐसी रेखा खींचना जो इस रेखाखंड को दो बराबर बराबर भागों में बांट दे और वह लंब भी हो। हम सीधे चलते हैं प्रश्न संग्रह 40 का उदाहरण लेते हैं रेखाखंड का समद्विभाजक के लिए पेज नंबर 92 पर। तीसरा प्रश्न क्या कहता है, बाकी जो प्रश्न है वो हमने पहले जो खींचे ना रेखा का लंब, रेखा के बाहर स्थित बिंदु से लंब, उसी तरह से है। ये तीसरा जो है प्रश्न, यह रेखाखंड का लंब समद्विभाजक खींचना है। तो पहले रेखाखंड बनाना है दिए गए माप से, और वो है ए बी बराबर पाँच दशमलव पाँच, मतलब ज़ीरो से शुरू करके पाँच दशमलव पाँच यानी पाँच और छः के बीच में इतनी बड़ी रेखाखंड खींचनी है।
खींच दिया हमने। तो ये बन गया रेखाखंड ए बी, नाम लिख दिया हमने अंत बिंदुओं का ए बी, और ये पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। ये हमने माप के खींचा है तो इसे यहाँ लिखने की ज़रूरत नहीं है, पाँच दशमलव पाँच का ये है। हमें करना क्या है अब? प्रकार की सहायता से इसका लंब समद्विभाजक खींचना है। तो दो अंत बिंदु जो दिए गए हैं ए बी बच्चों, यही हमारा टारगेट है। हमें गोला प्रकार को इन्हीं बिंदुओं पर रखना है और इस तरह रखना है कि ये आधे से अधिक दूरी तक पेंसिल पहुँचे। अब क्या करना है, ऊपर और नीचे ए से भी और बी से भी चाप लगा देना है। मतलब हम ऊपर जाएँगे और एक चाप लगा देंगे, एक चाप, फिर नीचे की तरफ भी उतने ही दूरी पर दूसरा चाप लग गया अपने आप ऊपर नीचे। अब गोला प्रकार को बी से उठाकर ए पर रखेंगे और ऊपर और नीचे चाप लगाएँगे, एक चाप पहला और उसी तरह दूसरा चाप भी लगाएँगे। देख रहे हैं हम ऊपर भी दो चाप प्रतिच्छेदित कर रहे हैं, नीचे भी दो चाप प्रतिच्छेदित कर रहे हैं। दोनों प्रतिच्छेदन बिंदु को क्या करेंगे, पट्टी से मिला देंगे। नाम लिख लेते हैं, ऊपर वाला P, नीचे Q, पट्टी से इसे जोड़ देंगे। P और Q को मिलाकर एक रेखा बन गई। यह ए बी को दो समान भागों में बांटेगा और लंब भी होगा। तो पी क्यू जो है वो ए बी का लंब समद्विभाजक है, लंब भी है और ए बी को दो समान भागों में बांटता भी है। इस तरह से इस पाठ में हमने तीन प्रकार की रचनाएँ देखी और सीखी। आप भी इसको प्रैक्टिस कीजिए। तो हमने क्या-क्या सीखा? हमने सीखा प्रकार और पट्टी की सहायता से तीन रचना देखी। पहला है रेखा पर स्थित बिंदु से लंब, दूसरा है रेखा के बाहर स्थित बिंदु से लंब, और तीसरा था रेखा खंड का लंब समद्विभाजक खींचना। और ये तीनों कृतियां हमने समझी।
तो बच्चों, आपने देखा आज का लेसन, उसके प्रमुख मुद्दों को ध्यान से बार-बार दोबारा देखकर समझने का प्रयास कीजिए, क्योंकि एक बार देखने पर किसी को भी वो पूरा मुद्दा समझ में नहीं आता। तो जैसे ही हम दो बार तीन बार देखेंगे तो हमें वह समझ में आने लगेगा। और इसके आगे की जानकारी जो होगी बच्चों, वह निश्चित ही हमारे अगले वीडियो में होगी। तो उस वीडियो को देखने के लिए, उसकी सूचना प्राप्त करने के लिए जो नीचे सब्सक्राइब का बटन होता है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन ऑन रखिए, ताकि जैसे ही हमारा लेसन चैनल पर डाला जाएगा आपको वह तुरंत प्राप्त होगा। तो अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। Thank you.